राम राम टीचर्स, स्वागत है सभी का Vedanta Academy Indore और अंकुरण इंस्टीट्यूट के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। हम लोग बात करने वाले हैं आज ज्यामिति में, और ज्यामिति में त्रिभुज पर बात करने वाले हैं। और त्रिभुज हमारा दो यूनिट में मेंशन किया गया है। दो यूनिट में कौन सा? यूनिट थ्री में मूल ज्यामितीय अवधारणाएं, जिसमें क्षेत्रफल लिया है। क्षेत्रफल आपको जो यूनिट नंबर क्षेत्रफल कहाँ पर मेंशन किया गया है बता देते हैं आपको। यूनिट नंबर सिक्स, वहाँ पर सारी चीज़ें जो ज्यामितीय अवधारणाएं हैं वो वहाँ पर एक्सप्लेन की है, जिसमें आपका विकर्ण की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो, वर्ग की प्रॉपर्टी, चतुर्भुज वगैरह सभी की प्रॉपर्टीज़ के बारे में वहाँ पर बताया है। तो जो ज्यामितीय अवधारणाएं हैं वो वहाँ पर ले ली हमने। फिर त्रिभुज के गुणधर्म आज हम डिस्कस करने वाले हैं। पाइथागोरस आपको समझाएंगे, कोण समझाएंगे आपको, सममिति की अवधारणा लेंगे, वृत्त और समरूप त्रिभुज, ये हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो यूनिट फाइव जो है जिसमें रचनाएं हैं, रचनाएं वाला पार्ट भी हम यहाँ पर ले लेंगे। ट्रायंगल को हम दो अलग-अलग जगह पर ब्रेक करके नहीं पढ़ेंगे, तो थ्री और फाइव यूनिट जो है अपनी वो इसी में शामिल हो जाएगी। तो वीडियोस भी सेम आपको मिलेगा थ्री और फाइव का, जो थ्री और फाइव का फोल्डर होगा वो हम सेम कर लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम अपना, सबसे पहले हम अपना ट्रायंगल स्टार्ट करते हैं। ट्रायंगल के गुणधर्म और फिर उसके त्रिभुज की रचना, रेखाखंड का विभाजन, ये सब सभी चीज़ें अपन देखना स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं ट्रायंगल से। ट्रायंगल क्या है? ट्रायंगल को बेसिकली लिया जाता है बहुभुज की सबसे छोटी संरचना। बहुभुज क्या होते हैं? बंद आकृतियों में सबसे छोटी जो संरचना होती है वो बहुभुज होती है। दो या दो से अधिक भुजाओं से मिलकर बनी जो संरचना होती है वो बहुभुज होती है, और उसमें सबसे छोटी संरचना कौन सी आती है? त्रिभुज, जिसमें तीन भुजाएं होती हैं। अब त्रिभुज में क्या होगा? तो बेसिक त्रिभुज में हम देखें, त्रिभुज में क्या लिया जाएगा वो हम देखना स्टार्ट करते हैं। त्रिभुज, त्रिभुज में क्या कंपोनेंट होते हैं, क्या उसके तत्व या एलिमेंट हम बोलें तो कंपोनेंट्स क्या क्या होंगे, भाग क्या होंगे, भाग होंगे इसके। अगर इसका हम विभाजन करें तो यहां से पता चलेगा तीन भुजाएं, त्रिभुज से यही पता चलेगा तीन भुजाएं, तो ये इसके हिस्से हो जाएंगे। साथ में हिस्से होंगे तीन कोण, तीन भुजाएं और तीन कोण। तो पहले कोण के आधार पर एक प्रॉपर्टी जो बहुत इंपॉर्टेंट बनती है, और आपका जो सिलेबस है उसमें कोण दिया हुआ है थर्ड पॉइंट में, तो हम इसे लेकर चलेंगे यहां पर। तो यहां लेते हैं हम कोण, और कोण के हिसाब से ट्रायंगल में सबसे पहली प्रॉपर्टी बनती है, और नंबर ऑफ प्रॉपर्टीज हम पढ़ने वाले हैं, तो हम एक दो तीन करके अब लिखेंगे। तो कोण के हिसाब से सबसे पहली प्रॉपर्टी बनती है, कोई भी त्रिभुज ए बी सी हमने बना लिया, ये त्रिभुज ए बी सी हमने बना लिया। इस त्रिभुज में जो यहाँ कोण बनेगा, ये जो एंगल बनेगा, इसे हम नाम देंगे एंगल ए और बी वर्टाइसेस शीर्ष, इन्हें कहा जाता है ए शीर्ष, ये बी शीर्ष, ये सी शीर्ष। यहाँ एंगल बी और यहाँ ले लिया एंगल सी। तो जो प्रॉपर्टी आपको याद है सबसे पहले वही प्रॉपर्टी अपन लिखते हैं, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree. एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है। यहाँ पर हम सभी का प्रूफ नहीं पढ़ने वाले हैं, सिर्फ हम प्रॉपर्टीज अच्छे से पढ़ने वाले हैं। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी और इस पर जो बेस्ड क्वेश्चंस हैं, कोण पर जो बेस्ड क्वेश्चन है वो हम रेखा एवं कोण में बहुत सारे क्वेश्चंस कर चुके हैं। तो वहाँ अब हमें त्रिभुज पर क्वेश्चंस करने की ज़रूरत एंगल पर नहीं है। हाँ, जहाँ ज़रूरत लगेगी वहाँ हम समझाते जाएंगे, क्वेश्चंस कर लेंगे फिर अपन। दूसरी प्रॉपर्टी पर चलते हैं हम, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी कोण को लेकर जो प्रॉपर्टी है वो है बाह्य कोण प्रमेय, जिस पर हम सवाल कर चुके हैं। तो बाह्य कोण प्रमेय डायग्राम के साथ में किसी भी भुजा को बढ़ा दो, देखो ए से बी या बी से सी या सी से ए, किसी भी भुजा को हम बढ़ा दें, वहां पर जो एंगल बनेगा उसे बोला जाता है बाह्य कोण। जैसे यहां एंगल हमने मान लिया अल्फा, इसे हमने एंगल अल्फा मान लिया। इस एंगल अल्फा की वैल्यू थ्योरम के अकॉर्डिंग, थ्योरम बोलती है, इसे बाह्य कोण प्रमेय कहा जाता है। बाह्य कोण प्रमेय बोलती है किसी भी त्रिभुज के बाह्य कोण का मान दूरस्थ अंतः कोणों के योग के बराबर होता है। और आप लोग भी इसको बोल बोल कर ही पढ़ेंगे। और इंग्लिश में बोला जाता है exterior angle of a triangle is sum of opposite interior angle. ये एंगल ए और एंगल बी के योग के बराबर होगा, इन दोनों के सम के इक्वल होगा, ये कहा जाता है। इसका भी हम प्रूफ नहीं देख रहे हैं, हालांकि सिंपल होता है। ये वन, वन एट्टी माइनस सी हो जाएगा और ये इसके वन एट्टी करेंगे तीनों को, उससे ये सॉल्व हो जाएगा। लेकिन अभी अपन को नहीं देखना है, ये थ्योरम हमें ध्यान रखनी है, ये थ्योरम हम ध्यान रखेंगे। अब हम चलें आगे चलें ट्रायंगल में प्रॉपर्टीज में, ये दो प्रॉपर्टीज हो जाती हैं एंगल को लेकर। अब हम प्रॉपर्टीज चलते हैं साइड्स को लेकर जो ज्यामिति पर आधारित हैं, ज्यामितीय रचनाओं पर आधारित हैं। जब हम रचना करने जाते हैं त्रिभुज की तो रचनाओं में हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, तो कोण के साथ में अब अपन चलते हैं रचनाओं में भुजा की लंबाइयों पर। जैसे ये हमने लिया ट्रायंगल ए बी सी। अब ये जो सामान्यतः लिया जाता है, आप समझना, ए वर्टाइसेस के सामने, ए शीर्ष के सामने ए भुजा ली जाती है, बी शीर्ष के सामने बी भुजा ली जाती है और सी शीर्ष के सामने सी भुजा ली जाती है। ये आप आसानी से ध्यान रखना। ए शीर्ष के सामने ए भुजा, बी शीर्ष के सामने बी भुजा और सी शीर्ष के सामने सी भुजा ली जाती है। ये भुजा की लंबाइयां हैं।
अब इन लंबाइयों के साथ में ये समझने की बात होगी कि किन्हीं भी दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से हमेशा बड़ा होता है। दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से हमेशा बड़ा होता है। मतलब क्या बोला जा रहा है, A plus B is always greater than C, और इस ग्रेटर देन का मतलब है बराबर भी नहीं होगा, बड़ा ही होगा। फिर उसके बाद और दूसरे दूसरे जो जोड़े हैं B plus C is greater than A, C plus A is greater than B, ये हम समझकर चलेंगे। दो भुजाओं का योग हमेशा तीसरी भुजा से बड़ा होगा। फिर हम लेकर चलें चौथा, ये भी रचना से ही प्रॉपर्टी है। चौथी प्रॉपर्टी है दो भुजाओं का अंतर हमेशा तीसरी भुजा से छोटा होगा। दो भुजाओं का अंतर कैसे लिखेंगे, ये लिख दिया अंतर, ये छोटा होगा तीसरी भुजा। दो डंडी जिसकी तरफ है वो बड़ा है, बराबर भी नहीं है इसमें। और इन पर बेस्ड जो क्वेश्चन बनते हैं वो भी अपन देखने वाले हैं। और इसका मतलब है ए में से बी को घटा दो या बी में से ए को घटा दो। फिर अपन चलें बी और सी से ले लें, सी और ए से ले लें। बी और सी में किससे, ए से होगा, सी और ए में किससे होगा, बी से होगा। ये लिया जाता है, ये हम समझकर चलेंगे। इनको डायग्राम से भी इजीली समझा जा सकता है। अब हम चलें, अब हम चलें, ये बेसिकली बोल क्या रहा है, ये बोल रहा है जैसे ए और बी है, ए और बी का योग हमेशा क्या होगा, सी से बड़ा होगा। अगर मोटा मोटा इसको बनाने की कोशिश करोगे, जैसे ये है ए और ये है सी, और ए सी और सॉरी ये पॉइंट ले लिए अपन ने, ये पॉइंट ले लिए, इनका योग तीसरी भुजा से बड़ा कैसे होगा, जैसे यहां ए बी और ये ले लिया सी, तीसरी भुजा कौन सी होगी, बी सी होगी तीसरी भुजा। अब देखो अगर ये संपाती हो जाएंगे, संपाती हो गए, संपाती होने की कंडीशन क्या हो जाएगी, A C plus A B is equal to क्या होगा, बी सी। दिख रहा है, इन दोनों को जोड़ दें तो क्या आ जाएगा, बी सी आ जाएगा। तो क्या ये त्रिभुज बनेगा? नहीं सर, ये तो नहीं बनेगा। तो क्या करें सर, इस लाइन को थोड़ा सा ऊपर कर दो, और आप जैसे ही ऊपर करोगे, जो खिंची हुई रस्सी है इसको जैसे ही ऊपर करोगे वो क्या हो जाएगी, लूज हो जाएगी, मतलब छोटी हो जाएगी, और वहां बन जाएगा त्रिभुज। तो हमें त्रिभुज अगर बनाना है तो बीसी को क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा। तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा A C plus A B BC हो जाएगा छोटा, और इसी को अपन बोलते हैं दो भुजाओं का योग तीसरी से हमेशा बड़ा होता है। और इस प्रूफ की तुम्हें कोई भी आवश्यकता नहीं है। इन प्रूफ से आ, तुम्हारे अंदर थोड़ा सा कंफ्यूजन ही पैदा होगा, जब टीच करोगे ना तब तुम इनको पढ़ लो, ज़्यादा बेहतर है। अब अपन चलते हैं इस पर तुम्हारे लिए क्वेश्चंस कैसा दिखेगा वो देखो। अब क्वेश्चंस देखना, इसको कॉपी करना हो पॉज करके कॉपी कर लेना, बाकी हम कहेंगे कि इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब अपन क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन कैसा दिखता है। क्वेश्चन दिखता ही है, अच्छे एग्जाम्स में क्वेश्चन दिखता है। क्वेश्चन में हमें बोलता है किसी त्रिभुज की दो भुजाएं पांच और सात तथा तीसरी भुजा x है, तो x की परिसर बताओ, x के मान की रेंज बताओ, value of range of x। तो x का मान कितना हो सकता है। अभी तुमने पढ़ा तीसरी भुजा, तीसरी भुजा की दो प्रॉपर्टी पढ़ी, अंतर से कैसा हो छोटा और यो सॉरी अंतर से बड़ा हो और योग से छोटा। तो x की रेंज कहां जा रही है, x की रेंज जाएगी अंतर से ज्यादा और योग से क्या छोटी। देखो ये तीसरी भुजा है, अंतर से बड़ी और योग से छोटी, ये अपन दोनों को मिक्स करके लिख दिए, ये इसकी रेंज है। रेंज क्या होगी, अंतर देखो, अंतर सात और पांच का अंतर x और सात और पांच का योग, मतलब जो तीसरी भुजा है वो दो से बड़ी होगी और बारह से छोटी। कोई भी मान लिख दो आप, दो दशमलव दो और ग्यारह दशमलव नौ, ग्यारह दशमलव नौ नौ, कुछ भी लिख दोगे त्रिभुज बन जाएगा। तो ये इसकी रेंज आ जाएगी। या इसमें सवाल हमसे क्या पूछा जा सकता था, या हमसे सवाल पूछा जा सकता था पांच और सात एक त्रिभुज की दो भुजाएं, तीसरी भुजा कौन सी संभव है, वो ऑप्शन दे देता हमें, ऑप्शन दे देता दो, ग्यारह, बारह, पंद्रह, दो, ग्यारह, पंद्रह। अब रेंज क्या है, दो से बड़ी और बारह से छोटी। ना तो इसमें दो शामिल है, ना इसमें बारह शामिल है, ना दो शामिल है, ना बारह शामिल है, ना बारह से बड़ी शामिल है, ना दो से छोटी शामिल है। तो आंसर क्या बनेगा इसमें, ग्यारह। इस तरह से सवाल पूछे जाते रहे हैं। तो यहाँ पर प्रॉपर्टीज के साथ में हमने एग्जाम्पल भी डिस्कस कर लिया। अब हम चलते हैं इसकी अगली प्रॉपर्टी पर। ज्यामितीय रचना में अगली प्रॉपर्टी जाने से पहले अब हम देखें टाइप्स ऑफ ट्रायंगल, त्रिभुज के प्रकार, वो भी किस पर आधारित हैं, वो भी ज्यामितीय रचना और कोण दोनों पर आधारित है। तो प्रकार देखने हम चलते हैं। प्रकार देखने में, त्रिभुज के प्रकार देखने में हम दो आधारों पर त्रिभुज के प्रकार हम देखने वाले हैं। पहला जो आधार होगा वो होगा भुजा और दूसरा जो आधार है वो होगा कोण।
भुजा और कोण के आधार पर। और एक जो टाइप बनता है वो बनता है दोनों को मिक्स करके, वो हम अलग से डिस्कस करेंगे और वो भी बहुत इंपॉर्टेंट ट्रायंगल होता है, दोनों को मिक्स करके जो आता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं भुजा के आधार पर। भुजा के आधार पर क्या होता है? सबसे पहला होता है scalene triangle. Scalene triangle, scalene triangle, scalene triangle को हिंदी में बोलते हैं विषमबाहु त्रिभुज। विषमबाहु त्रिभुज। विषमबाहु त्रिभुज क्या होता है? विषमबाहु त्रिभुज होता है तीनों भुजाएं अलग-अलग, तीनों भुजाएं अलग। आप लोग ध्यान रखना, भुजाओं से ही क्या बनते हैं? कोण। कोण हमने अलग से नहीं पढ़ा, जब हमने भुजाओं को मिलाया तो भुजाओं से ही क्या बन गया? कोण बन गए। तो भुजाओं से वो रिलेटेड होते हैं, तो तीनों भुजाएं अलग-अलग हैं तो तीनों कोण भी क्या होंगे? अलग-अलग। तो तीनों कोण भी क्या होंगे? अलग-अलग। ये इसकी प्रॉपर्टी हो जाएगी, तीनों कोण भी अलग-अलग, तीनों कोण अलग-अलग। इसके बाद हम आगे बढ़ें, देखो तीनों भुजाएं अलग-अलग। अब धीरे से आपका दिमाग चलेगा, सर अब दो भुजाएं क्या हो जाएं? सेम, तीनों अलग, अब दो सेम हो जाएं, इसे बोला जाता है समद्विबाहु आइसोसेलेस ट्रायंगल। समद्विबाहु त्रिभुज, isosceles triangle, isosceles triangle. Isosceles triangle क्या है? जिसमें दो भुजाएं समान होती हैं। दो भुजाएं समान होती हैं तो दो भुजाएं समान, दो भुजाएं बराबर हैं तो क्या होगा? दो कोण भी क्या होंगे? बराबर होंगे। ये प्रॉपर्टी हमें बहुत अच्छे से याद रखना है, जैसे आपकी ही प्रॉपर्टी आपकी संपत्ति है, इस तरह से याद रखना है। दो कोण समान, दो कोण समान। और इस पर बहुत सारा कंटेंट आगे आप लोगों को मिलेगा, इंपॉर्टेंट है। अब इसी के, इसको अगर और थोड़ा सा समझेंगे कैसे होगा, क्या होगा, देखो थोड़ा सा समझना इसको। इसमें कंसेप्चुअल चीज़ें हैं। कंसेप्चुअल चीज़ क्या है? कंसेप्चुअल चीज़ है जब आप इस ए बी सी ट्रायंगल जिसमें आप पहले से लेकर चल रहे हो ए बी बराबर ए सी है, आप ये मानकर चल रहे हो सर ए बी बराबर ए सी, क्योंकि समद्विबाहु त्रिभुज की बात कर रहे हैं, ए बी बराबर ए सी है। अगर माध्यिका खींचोगे, माध्यिका का मतलब क्या होता है? सामने वाली भुजा के मध्य बिंदु पर वो जाके मिलती है, सामने वाली भुजा के मध्य बिंदु पर ये जाके मिलेगी, ये मिली, ये जो पार्ट है ये दोनों कैसे हैं? सेम।
इसे आप क्या बोल रहे हो, माध्यिका बोल रहे हो। आप बोल रहे हो BD is equal to DC होगा। अब देखना ये काम क्या हुआ, इसका जो अनुपात होगा वो कैसा होगा, सेम। इसका जो अनुपात होगा वो क्या होगा, सेम। BD और DC का अनुपात क्या होगा, एक अनुपात एक। और AD क्या है अभी, अभी क्या बोल रहे हो, AD को माध्यिका बोल रहे हो, क्योंकि ये सामने वाली भुजा के मध्य बिंदु को टच कर रही है। और अगर आप इसमें कोणार्धक खींचोगे, जो हमारा अगला टॉपिक है संरचनाओं में, अगला टॉपिक है कोणार्धक। अगर इसमें आप कोणार्धक खींचोगे, कोणार्धक की प्रॉपर्टी होती है वो सामने वाली भुजाओं को कोण बनाने वाली भुजा के अनुपात में बांटता है। सर ये क्या बोल दिया आपने जल्दी जल्दी में, तो ये बोल दिया जो ए बी और ए सी का अनुपात होगा वही अनुपात किसका होगा, बी डी और डी सी, क्योंकि ये जो कोण है वो किससे बन रहा है, ए बी से बन रहा है और ए सी से बन रहा है। तो सामने वाली भुजा को ये किस अनुपात में बांटेगा, ए बी और ए सी। सर ये तो बराबर है, और बराबर का मतलब क्या होता है, अनुपात कितना है, एक अनुपात एक। तो समद्विबाहु त्रिभुज के अंदर जो माध्यिका होती है वो माध्यिका क्या होती है, वो माध्यिका होती है कोणार्धक। कोणार्धक मीडियन ही एंगल बाइसेक्टर होती है, ये ध्यान रखेंगे। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी। और इसको हम और आगे पढ़ेंगे, इसलिए और आगे पढ़ेंगे क्योंकि ये दोनों साइड देखो बराबर हैं। अगर ये दोनों साइड बराबर हैं, सर आपने ऊपर लिखा दो कोण बराबर हैं, तो वो दो कोण कौन से बराबर होंगे, तो वो जो दो एंगल होंगे वो ये होंगे, ये वाले एंगल। दो बराबर भुजाओं के साथ में जो एंगल लगे हैं वो दोनों भी बराबर होंगे अगर दोनों भुजाएँ बराबर हैं तो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट ट्रायंगल हमारे लिए हो जाएगा। अब हम चलते हैं आगे और टाइम के साथ में हम और पढ़ते जाएँगे, अदरवाइज हम पूरे टॉपिक से ही भटक जाएँगे कि समद्विबाहु से शुरू किया था और हम पता नहीं कहाँ कहाँ चले गए। तो ये इतना हम इसमें यहाँ देखेंगे। अब हम चलते हैं समत्रिबाहु त्रिभुज। समत्रिबाहु त्रिभुज को बोलते हैं समबाहु त्रिभुज। थर्ड आता है हमारा समबाहु त्रिभुज, इक्विलेटरल ट्रायंगल, समबाहु त्रिभुज या समत्रिबाहु त्रिभुज। कई जगह पर समत्रिबाहु भी लिखा था, हो सकता है आपको सुनते ही एकदम से लगाओ सर ये क्या बोल रहे हैं, लेकिन ऐसा पढ़ने को मिला है समबाहु त्रिभुज, इक्विलेटरल ट्रायंगल। अब इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या है, पहले तीनों भुजाएँ अलग-अलग, फिर दो बराबर, अब तीनों भुजाएँ बराबर, तीन भुजाएँ बराबर या तीनों भुजाएँ बराबर। अब तीनों भुजाएँ बराबर तो तीन कोण, तीनों भुजाएँ, तीन भुजाएँ बराबर, और क्या होगा, तीन कोण भी बराबर होंगे।
इसी को कहा जाता है समबाहु त्रिभुज। और जब ये सब बराबर है तो इसमें सब कुछ बराबर होगा और सब कुछ एक ही होगा। ये क्या क्या बोल दिया सर आपने, सब कुछ बराबर होगा, सब एक ही होगा। मतलब एक समबाहु त्रिभुज में माध्यिका बराबर कोणार्धक, ये टर्म आप अभी लिख लो, चिंता नहीं करो, इनको आगे हम डिस्कस करेंगे सभी को। कोणार्धक, लंब और लंबार्धक, ये सब डिस्कस करेंगे। इंग्लिश में बता देते हैं हम, median, angle bisector, perpendicular, perpendicular bisector, ये सभी क्या होते हैं, सभी की जो लेंथ होती है, लंबाई होती है, वो बराबर होती है। सब एक ही जगह होते हैं, एक ही जगह होते हैं सेंटर्स। सेंटर्स में क्या, केंद्रक, अंतः केंद्र, इन सेंटर, और, और फिर बनेगा ऑर्थो सेंटर, ऑर्थो सेंटर, ये बनते हैं, और सरकम सेंटर, सरकम सेंटर, सरकम सेंटर, चार केंद्र बनते हैं। केंद्रक, अंतः केंद्र और लंब केंद्र और बाह्य केंद्र। केंद्रक, अंतः केंद्र, लंब केंद्र और बाह्य केंद्र, ये चारों केंद्र एक ही जगह पर होते हैं एक समबाहु त्रिभुज में। ये हम आगे भी बात करेंगे। एंगल सभी बराबर होते हैं, सारी चीजें इसमें इक्वल होती हैं। सबसे सिंपल इसी का क्वेश्चन माना जाता है। इसमें इन सर्कल और सरकम सर्कल, अंतःवृत्त और बाह्य वृत्त की जो जानकारी है वो क्षेत्रफल में भी दी गई है। वहां भी आप ज्योमेट्रिकल प्रॉपर्टीज को उठाकर देखेंगे, वहां भी एक्सप्लेन किया है अच्छे से। अब हम चलें आगे। ये तो थी बात किसकी, भुजा के हिसाब से हमने देखी ट्रायंगल्स। अब हम चलते हैं किसके हिसाब से, कोण के हिसाब से। तो एंगल के हिसाब से हम ट्रायंगल्स में चलें, कोण के हिसाब से देखें तो आप लोगों को भी पता है, बहुत जल्दी से हम इसको समझ देख लेते हैं। पहला है, अ, न्यून कोण, न्यून कोण, न्यून कोण त्रिभुज, एक्यूट एंगल ट्रायंगल, न्यून कोण त्रिभुज, acute angle triangle. Acute angle triangle में क्या होगा, सभी कोण 90 से कम, सभी कोण 90 से कम।
90 डिग्री से कम। बढ़िया बात सर। फिर उसके बाद आता है समकोण। अब देख किससे रहे हो, 90 डिग्री से, और सम आ गया, इसका मतलब क्या हो जाएगा, वो 90 डिग्री पर पहुंच जाएगा। समकोण त्रिभुज में क्या होगा, एक कोण 90 डिग्री, एक कोण 90 डिग्री। फिर उसके बाद आएगा अधिक कोण त्रिभुज, अधिक कोण त्रिभुज, अधिक कोण त्रिभुज। अधिक कोण में एक कोण, एक कोण 90 डिग्री से अधिक। अब इसमें बस ध्यान ये रखना है, जो न्यून कोण है उसमें सभी कोण सभी के बारे में बात कर रहा है, समकोण में एक 90 डिग्री के बारे में बात कर रहा है और अधिक कोण में एक कोण के बारे में बात कर रहा है। इनको अगर बनाओगे तो न्यून कोण त्रिभुज कुछ इस तरह से दिखता है, समकोण त्रिभुज इस तरह से दिखेगा। ये जो, अ, एल बना दिया जाता है इस तरह, उल्टा जो एल होता है वो साइन होता है समकोण का या 90 डिग्री होने का। ये बन जाता है अधिक कोण त्रिभुज। ये अधिक कोण त्रिभुज है, ये अधिक कोण है। इनकी भी प्रॉपर्टीज हम अभी देखने वाले हैं कि समकोण में क्या होता है, वर्ग से वर्ग की इसमें प्रॉपर्टीज बनती हैं। अब हम देखें इसमें एक चीज़ और मेंशन करने वाली है, नोट करने वाली है, बड़े कोण के सामने की भुजा क्या होती है, सबसे बड़ी, और छोटे कोण के सामने की भुजा छोटी होती है। तो यहाँ हम लिख लेंगे, नोट करके लिख लेंगे, बड़े कोण के सामने की भुजा, जब हम कोण के हिसाब से लिख रहे हैं, बड़े कोण के सामने भुजा बड़ी, बड़े कोण के सामने वाली भुजा बड़ी, सामने वाली भुजा, बड़े कोण के सामने वाली भुजा बड़ी और छोटे कोण के सामने की भुजा छोटी। और, और के बाद वाला हम नहीं लिख रहे हैं, आप लिख लेना छोटे कोण के सामने वाली भुजा छोटी होती है, क्योंकि एक्चुअली में क्या होता है, ये होता है अपर्चर। देखो ये अपर्चर है, अपर्चर क्या होता है, अपर्चर होता है जैसे आपने देखे होंगे स्पीकर्स देखे होंगे, माइक, आ, स्पीकर्स देखे हैं, जो तुराही वगैरह रहती है, आ, पुलिस जिससे अनाउंसमेंट करती है, जो स्पीकर्स होते हैं, स्पीकर्स का मुंह होता है, स्पीकर्स का मुंह यूं खुलता है, देखो यूं मुंह खुलता है, तो इसे कहा जाता है अपर्चर। अब मुंह जितना खुला होगा इन दोनों वर्टाइसेस को, सामने उंगलियों को जो मिलाने वाली भुजा है वो क्या होगी, उतनी ही बड़ी। तो यहां जो एंगल बन रहा है, जितना छोटा होगा सामने वाली भुजा उतनी छोटी, एंगल बढ़ते जाएगा, भुजा सामने बड़ी हो जाएगी। अब इसमें और नोट करने वाली, ध्यान करने वाली वाली बात क्या है, ये है 90 डिग्री के सामने वाली भुजा सामने वाली भुजा कर्ण होती है, भुजा कर्ण होती है, हाइपोटेनस होती है, कर्ण होती है। ये हो गया 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण होती है। ये प्रॉपर्टीज हम ध्यान रखेंगे। अब हम इसमें और आगे चलेंगे, इनसे रिलेटेड और क्या प्रॉपर्टीज बनती हैं। अब स्क्वायर में देखना, स्क्वायर में इनसे रिलेटेड प्रॉपर्टीज बनती हैं। स्क्वायर में इनसे रिलेटेड प्रॉपर्टीज क्या बनती हैं, जब ये न्यूनकोण त्रिभुज होगा, जब ये न्यूनकोण त्रिभुज होगा, आप लोग नोट करेंगे इसको साथ में, यहीं पर न्यूनकोण त्रिभुज होगा। अब ये भुजाएं अगर ए बी सी हैं तो न्यूनकोण त्रिभुज में होता है A square plus B square is greater than C square. दो भुजाओं का वर्गों का योग तीसरी भुजा के वर्ग से बड़ा होता है। अब इसमें ए बी लिख लिए और इसमें लिखना हो और लिखना होगा तो फिर हम क्या लिख लेंगे, बी प्लस सी का, B square plus C square is greater than A square, और लिख सकते हैं हम लिखने को बढ़ाने के लिए थ्योरी। फिर हम चलें इसमें बस हम इतना ही लिखेंगे, दो भुजाओं के वर्गों का योग तीसरी भुजा के वर्ग से बड़ा होता है। फिर उसके बाद आपके सिलेबस में लिखी है एक थ्योरम, आपके सिलेबस में थ्योरम लिखी है, जैसा हम देख पा रहे हैं, आ, मूल ज्यामितीय अवधारणाएं क्षेत्रफल त्रिभुज के गुणधर्म और कॉमा लगा के लिखा है पाइथागोरस प्रमेय। और जब हम न्यूनकोण त्रिभुज की प्रॉपर्टी लिखते हैं उसके बाद हम चलते हैं समकोण, और सम का मतलब होता है बराबर, सम का मतलब बराबर होगा, तो ये अधिक और कम ना होके कैसा हो जाएगा, बराबर, ये हो जाएगा बराबर, ये होगा ए, ये बी और ये C. A square plus B square is equal to C square, इसी को बोलते हैं पाइथागोरस प्रमेय, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। इसमें दोनों भुजाएं लंब और आधार हो जाएंगी। अब ये लंब और आधार आप कैसे डिसाइड करोगे ये हम आपको पढ़ाएंगे जब आप, जब हम आपको ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाएंगे, त्रिकोणमिति पढ़ाएंगे, तब वहां पर लंब और आधार की जरूरत पड़ेगी, वहां बहुत अच्छे से आपको समझाएंगे। तो यहां हमारी पाइथागोरस कवर हो जाती है, वो आती है समकोण त्रिभुज में। अब चलें इसके बाद अधिक कोण त्रिभुज में, अधिक कोण त्रिभुज में आ जाएगा ए बी और C, A square plus B square is less than C square. सबसे बड़ी भुजा का वर्ग बड़ा होता है छोटी भुजाओं के वर्गों के योग से। ये प्रॉपर्टी भी हमने यहाँ पर कवर की।
और हमें लगता है कि ट्रायंगल में हमने साइड्स के हिसाब से, जो कोण है उसके हिसाब से और लंबाई के हिसाब से हमने प्रॉपर्टीज़ को कवर किया है। अब हमें चलना है रचनाओं में, रचनाओं में माध्यिकाओं पर और कोणार्धक पर। तो हमें लगता है इस पार्ट में हम इतना रखते हैं, नेक्स्ट पार्ट में हम डिस्कस करने वाले हैं कोणार्धक और कोणार्धक से जुड़ी हुई सारी जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो सभी। तो इन प्रॉपर्टीज़ को आप एक बार फिर से देख लेना, फिर अगले वीडियो पर चलना, नोट्स बनाते चलना आप लोग साथ में। तो इस सेशन में यहाँ पर हम इतना रखते हैं, फिर मिलते हैं हम अगले सेशन में कोणार्धक के साथ में, फिर उसके अगले सेशन में माध्यिकाओं के साथ में। तो फिलहाल के लिए धन्यवाद, राम राम सभी टीचर्स को, थैंक यू।